बुरी नज़र लगने की मान्यता क्यों? संसार के लगभग सभी देशों में बुरी नज़र लगने के प्रभाव को जाना जाता है। जीवित प्राणियों पर ही नहीं, निर्जीव पदार्थ तक बुरी नज़र लगने पर विकारग्रस्त हो जाते हैं। सुंदर वस्तुएं खो जाती हैं, नष्ट हो जाती हैं। यहाँ तक कि सुंदर प्रतिमा बुरी नज़र के प्रभाव से खंडित होती देखी गई है। बिना किसी पूर्व रोग के एकाएक बच्चा बीमार पड़ जाता है। दुधारू पशु, गाय, भैंस आदि को जब बुरी नज़र लग जाती है तो उनका दूध सूख जाता है। बुरी नज़र लगने का आशय यह है कि जब व्यक्ति अत्यधिक दुर्भावना या आकर्षण से एकाग्र होकर किसी व्यक्ति या वस्तु को देखता है तो उसकी वेधक दृष्टि उस वस्तु पर दुष्प्रभाव डालती है। भूखे व्यक्ति की कुदृष्टि आपके भोजन को विषैला बना सकती है। अतः भोजन जहाँ तक हो सके अजनबियों के बीच ना करें। आमतौर पर बुरी नज़र का प्रभाव कोमल चित्त वाले बच्चों, महिलाओं और पालतू जानवरों पर देखा जाता है। इसके अलावा मकान, उद्योग, व्यापार, वाहन, दुकान आदि पर भी बुरी नज़र का असर होता है। बच्चों पर बुरी नज़र का प्रभाव शैशव अवस्था में अधिक होता है। बुरी नज़र के प्रभाव से अच्छा भला बच्चा देखते ही देखते बीमार पड़ जाता है। वह दूध पीना छोड़कर अधिक रोता है, चिड़चिड़ा हो जाता है, ज्वरग्रस्त हो जाता है। महिलाओं पर बुरी नज़र का प्रभाव विवाह के समय, गर्भावस्था में, बच्चा होने के बाद के समय में अक्सर होता है। वयस्क व्यक्ति को जब बुरी नज़र लगती है तो उनसे मानसिक तनाव, बेचैनी, अशांति का अनुभव, शरीर का पीड़ा, ज्वर, मंदाग्नि आदि तकलीफें महसूस होती हैं। कभी-कभी अपनों पर भी अपनों की नज़र लग जाती है। अपने प्यारे बच्चे या पति को भरपूर नज़र से देखकर जब कोई स्त्री उसके स्वास्थ्य या सौंदर्य की प्रशंसा करती है तो बड़े बूढ़े या स्वयं पति ही उसे टोक देते हैं कि नज़र मत लगाओ। इससे नज़र का प्रभाव खत्म हो जाता है या कम हो जाता है।
नज़र से बचाने के लिए काले टीके या काले धागे के प्रयोग के पीछे मान्यता यह है कि यह विद्युत का सुचालक होता है। आमतौर पर देखने में आया है, आकाश की बिजली अक्सर काले आदमी, जानवर, सांप या अन्य काली वस्तुओं पर पड़ती है। जाड़े के दिनों में काले कपड़े अधिक गर्मी सोखते हैं, इसलिए बच्चों को कपाल, हाथ पैरों में और आंखों में काजल लगाया जाता है। पैर, हाथ, गले, कमर में काला डोरा बांधा जाता है। काली बकरी का दूध पिलाया जाना और काली भस्म चटाना जैसे सभी कार्यों का उद्देश्य नज़र के दुष्प्रभाव से बचाने की शक्ति ग्रहण करना है। बुरी नज़र से बचने के लिए शेर का नाखून, नीलकंठ का पर, मूंज या तांबे का ताबीज गले में पहना जाता है। दुकानदार नींबू और हरी मिर्चें दुकान में लटका कर रखते हैं। ट्रक मालिक ट्रक के पीछे जूता लटकाते हैं। कारखाने वाले प्रवेश द्वार पर घोड़े की नाल लगाते हैं। मकान पर काली हंडिया टांगी जाती है। यह नज़र की एकाग्रता भंग करने की दृष्टि से किया जाता है।